सीवा जी नगर का जो election हो रहा है उसी के सिलसिले में मैं बात करूंगा अर्षत साहभ है हमारे साथ अर्षत साहब काफी connected है society में बहुत सारे social work करते हैं तो पहले वो जानते हैं कि किस किस तंजीम से वो जुड़े हैं अब उसके बाद पूछेंगे स्रिवा जी नगर में इनकी क्या रहा है तो अर्सत साब ये बताईए कि आप किस किस और्गनाइशन से जुड़े हैं और क्या कर रहे हैं मैं साब सोशल वर्क करता हूँ और फिल वक जो है इंपावर इंडिया डारेक्टिव चारिटिबल ट्रस्ट का मैं प्रेशिडेंट हो और दूसरा जो है जमात अहलत दिस धकनी साहवान ट्रस्ट का सेकरेटरी हो और मस्चिद अबराहिम इनाया का सेकरेटरी हो साब जी तो ये बता ही कि अभी जो इलेक्शन हो रहा है यहां पे सिवा जी नगर में क्या लगता है कि किस लोगों का क्या मूड है मौजुदा हालात को लेकर जो है मुसल्मान फिल वक जो है बहुत कन्फियूज हैं क्योंकि यह त्री कैंडिडेट्स वर मेजर कैंडिडेट्स बींस्टॉल्ड है मैं समझता हूँ जहां तक है कि सब मिलकर एक जूट होकर हम लोगों को सब कांग्रेस को सपोर्ट करना चाहिए तो क्या लगता है आपको कि दूसरे जो पार्टी है जनता दल है और SDPI है इसको कोई जितने का चांस नहीं है मैं नहीं समझता कि जो है ये कैंडिडेट्स जो जनता के हैं और दूसरे SDPI के हैं वो इतने स्ट्रॉंग एंड नोन कैंडिडेट है समझें ये अर्शद रिजवान जो है ये उन्होंने दो वक्त हलांके ही लास्ट वाइस पर फिर भी मैं समझता हूं के इस अन यंग्स्टर इंशालला ही शूद डू वैल तो अभी मेरे साथ अफसर कादरी साब हैं जो कि ये भी काफी वेल कनेक्टेड हैं सोसाइटी में और बहुत सारा सोसल काम करते हैं उनसे जाने की कोशिच करते हैं वो क्या करते हैं उसके बाद सिवा जीनेगर के उपर उनकी क्या रहा है वो पूछेंगे सर क्या करते हैं आप बिसे कि वोजर बताई के विल आएं में सौफ़फेर प्रफेशनल राने सौफ़ए डेवलेप्मेंट कंपनी ता लेकिन शोशली जो है मैं आल इंडिया मिली कॉंसिल से जुड़ा हुआ हूँ अब ये बताई कि जो आएंडिया में क्या सोचते हैं आप नॉट रप्रेशनल रेप्रजी जोड़ा हुआ हूँ तो अब ये मताई कि जो आएंडिक्षन शिवा जी नगर में है उसके बारे में क्या सोचते हैं आप नॉट रप्रेशन टिंग अनी अफ माइ असोचिएशन मेरी परस्नल राय ये होगी के शिवाजनगर असेंबली जो है मुस्मानों के लिए जो है बहुत आहम असेंबली है और यहां पर जुब है मैं समेर स्य थो आएज सप्रेशन हुच उनल रहे जो हमारे प्लाइड को समझाएएँ। I think we should be working at, you know, consolidating the whole vote towards him and then trying to make him win the, you know, seat here instead of trying to lose out to a party which probably is not going to be working in our favor. So, क्या लगता है ये जो तीन चार पार्टी हैं, अभी सबसे ज़्यादा जो रुजाओ लोहों का है, किसके तरफ है, आपको क्या लगता है? See, अगर पॉपल rutRY और खापलीःआद को देकें, तो मैं समाज्ट। मरेशन रचपवन अरषद वे अहादू ज़्यादा हैंचेंट। Though I know a couple of other candidates also who have actually put in their nominations, मैं समाज्ट। it is a futile exercise and they don't really stand much of the chances of winning. मैं समाज्ट। it should be, they should probably, I mean, move back and allow the person who is having the capability to win this seat, he should come forward instead of you know trying to make some votes loss against him which is going to be in the favor of the other party which is you know not our choice हमारे साथ अभी एक डॉक्टर साहब हैं उनसे बात करते हैं और वो क्या-क्या काम करते हैं उसके बारे में पहले बात करेंगे फिर उसके बाद डिफिनेटली आहम सवाल है शिवा जिनगर के बारे में वो भी उसके उपर भी वो रोशनी डालेंगे डॉक्टर साहब ये बताईए कि आप बहुत सारा सुनाएं की सोचल वर्क करते हैं और काफी लोगों की मदद करते हैं तो आपका दिन कैसे कुजरता है मैं सुनाएं सुनाएं साथवेस लोगों की आप मदद करते हैं जी बस मैं तो एक डॉक्टर हुँ मैं तो मैं अपने फील है ना उसमें मैं ज्यादा काम करता हूं मैं तो मैं फिल वक्त मैं है ना एक Charitable Medical Trust है पाजे सरी समाइल अजेस्माइल सरिक факर्ड उसका मैं मेडिकल subscribe दायरेक्टर हूं एचा उसके माद प्रर्भी क्रिनिक चला रहे ना ऑदें इसमें तख्रीमाखरी आठ हजार के उपर पेशिट ऐवरे डिय थे सारी एवरे मन्थ हम उनको ट्रीड करते हैं और फ्री मेडिसिन भी देते हैं उसके बावजुद भी जो भी मेडिकल का प्रॉबम्स हैं लोग मेरे पास आते हैं उनको मैं कोशिश करदा हूं की मैं मदद करें यह वोग में है आते हैं यह जो जो आप सुना की बहुत सारे तंजीम से भी हैं उन लोगो की राय क्या है और आपकी क्या राय है और आपकी क्या राय है हुम है और उसके मातहद है न हम यह काम करते हैं कि भई यहां पर शिवाजजगर में यह कांस्टिजएंसी में थोड़ा प्लिटिकल अवेरनेस लोगों को हो तो मेरी यह राय है कि और हमारी इवन और्गनेशन सेवर्स अव डिमाक्रिसी की मीटिंग थी दो-ती दिन पहले उस करें और यह कैंडिड जो है हम इसे जानते हैं कि एजुकेड़ है एंगर एनोजिटिक है और इनमें काम करने का जजबा भी है मैं एक गुदारिश करता हूं कि हर एक नवजवान से हमें हर एक ओटर से कि वो वोट को स्प्रिट न हो दें होने दें और सब बहना मिल जूल कर कांग्रेस का सपोर्ट करें तो आप लोग कांग्रेस को सपोर्ट करें हैं हमारे साथ हमायो सेट साथ हैं उनसे पूछते हैं कि जहां तक मैं जानता हूं कि वो एक बिजनेसमेन है और काफी सोशल वरकर भी हैं सोसाइटी में वेल नोन है तो उनसे जाने की कोसिच करते हैं क गौम के लिए काम कर रहा हूँ मैं हम लोग एक तन्जीम बना हैं सेवियर्स आफ फॉर डिमॉक्रिसी जिसका मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ जिसमें है न हम लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि है न वोटिंग हर एक आदमी करें तो इसके लिए वोटिंग कार्ड्स बनाए तकरीबन बीस हजार तक फॉर्म्स हम लोग इशू किये और अल्हमदोलिल्ला मैं बीपैक से भी मुंसलिक हूँ बीपैक जैसा कि आप लोग जानते हैं बैंगलोर पॉलिटिकल एक्शन कमिटी इस उनली ट्रेनिंग फॉर अपकमिंग लीडर्स हम लोग तमाम पूरे खौम के लिए ही नहीं सिर्फ पूरे इंसानियत के लिए काम करें तो अल्हमदोलिल्ला वो काम हो रहा है आज भी हमारे दो तीन प्रोजेक्ट यहां पर बेंसेंटोन में भी चल रहे हैं और यहां पर है ना आवे पिछले दिनों यहां पर एक रेलिंग डाला गया जिसमें जाकिर साब बहुत बढ़ चाड़ कर हिसा लिए कार्परेटर तो आप लोग किसको इस बार के ऐलेक्शन में शिवाजी नगर में सपोर्ट करेंगे अब ऐसा है कि शिवाजी नगर में तमाम जो लोग खड़े हैं अच्छे मेहनती लोग हैं और अच्छे नौजवान हैं जो काम करना चाहते हैं यहां वेरी गुड अपकमिंग यंग्स्टर्स हम लोगों को मालूम है कि यहां पर पांच शे जब मुस्लिम कैंड़ेट खड़े हो गए हैं और उसमें तीन पार्टी मदबूत अपने अपने कैंड़ेट को खड़ा हैं तो उसमें हम लोगों का मशवरा और हम लोगों का डिसिशन भी यही रहा है सेवियर्ज ऑफ डिमॉक्रिसी में कि हम लोग तमाम पन्रा कॉंस्ट्रेंसिस में जहां पर बाई एलेक्शन हो रहा है वहां पर कॉंग्रेस को सपोर्ट करेंगे और हमारे वालन्टियर्स सब जगा काम कर रहे हैं आप लोग कॉंग्रेस को बेसिकली सपोर्ट कर रहे हैं लेकिन मेरा एक पूछना है क्वेस्टिन कि आपके सिवा जेनगर में मुस्लिम का वोट इतना कम क्यों पड़ता है इसके उपर आप लोग काम क्यों नहीं करता है हाँ यह अफसूस की बात है तो इसके लिए हम लोग आज भी आप देखेंगे हमारे सोशल मीडिया में हम लोग तमाम लोगों से यही रिक्वेस्ट कर रहे है कि ना किसी तरीखे से वोटिंग बढ़ाई जाए और इसके लिए लोगों को एजुकेट करें और इसमें अक्सर यह देखा गया कि मेरे एक वोट से क्या होता है यह आटिटूट बदलना चाहिए हर एक आदमी यह समझे कि है मेरे एक वोट से ही जीतेंगे तो यह यह बात के उपर जोर देना चाहिए और मुझे पूरा यखिन है कि अगर वोटिंग हमारे सही हो तो वोट हम लोगों को ज्यादा पढ़ेंगे और रिजवा नर्शद की कामिया भी जरूर होंगी तो यह आज जो मेरा सर्वे चल रहा था जो मैंने पहले आप लोगों सेटेड़ों कहा था कि मंडे से फ्राइडे हर रोज फिर आपको मिलेगा सर्टेडे को थैंक यू सो मच वाचिंग इंडिन मीडिया बुक